दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बैल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले मैं भारत को भारती अताकी माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं उस काम में लगाएं कुछ काम में लगाएं जिन्दगी में कैंसर हो ही ना यह और भी अच्छा है जाना तो जिन्दगी में कभी भी आपको कैंसर ना आए इसके लिए बस इंखी चीज याद रखिये कि हमेशा जो खाना खाये हमेशा उसमें को डानडा नहीं उस में रिफाइंड आइल तो नहीं है डबल रिफाइंड थो और दूसरा जो भी खाना खा रहे हैं उसमें रेशेदार हिस्सा जादा है हाई फाइब्रस डाइट जिसको हम कहते हैं, जैसे छिलके वाली डाले खा रहे हैं, छिलके वाली सबजियां खा रहे हैं, सब कुछ छिलके वाला खा रहे हैं, चावल भी छिलके वाला खा रहे हैं, तो बिलकुल निश्चिंद रही है, कैंसर होने का कोई चांस लिए, और कैंसर के सबसे बड़े कारणों में से 2-3 कारण है, एक तो कारण है तंबाबु, दूसरा है बीडी और सिगरेट, तो तंबाबु, बीडी, सिगरेट और गुटका, वो किसी भी नाम से बिक्सा हो गुटका. ये चार चीजों को तो कभी भी हात मत लगाइए, क्योंकि कैंसर के मैक्सिम दिल्म केसि ढ़ीम के कारें व मिंक्स भी कोशश करने विली सिग्रेक्ट पर उन्होंने प्रतिबंग लगाने की कोशिश की है नहीं कोशिश जौन मिलड़ürü जारी है थोड़े दिन में वह कहे रहे हैं शराब पर भी करेंगे दो जैसे जैसे इस दिशार में हम आगे बढ़ेंगे, हम कैंसर से बचेंगे कैंसर के वारे में सारी दुनिया एक बात कहती है डॉक्टर्स हों, एक्सपर्ट्स हों, साइंटिस्ट हों कि इस से बचाओ ही इसका उपाए है बता देता हूँ अभी दो मिनिट में बता देता हूँ तो हम कोशिश करेंगे, कैंसर का ट्रीप्मेंट करें किसी का या हमारे परिवार का दो ध्यान रखें उसकी कीमो तरफी स्टार्ट हो गई तो कुछ कोशिश मत करें फाइदा नहीं आएगा, आपको भी डिप्रेशन आ जाएगा जब आप देखें कि कोई रिजर्ट नहीं अगर कीमो तरफी स्टार्ट नहीं हुई है इंग्लिश मेडिसिन उसकी नहीं शुरू हुई है उसको एलोपैथी नहीं स्टार्ट हुई है तो जरूर आप ये कर दीज़े, आपको 99% रिजर्ट मिल जाएगे इसमें हाँ, वो भी दे सकते हैं गेहु को बोवना और उसके जो किल्ले निकलते हैं उसका रस निकालके देना वो कॉंप्लिमेंट्ट्री है हाँ, दे सकते हैं हाँ, बहुत अच्छा, महिलाओं को आजकल बहुत कैंसर है, यूट्रस में, गरभाशे में और महिलाओं को आजकल बहुत कैंसर हो रहा है, उनके इस्तनों में, ब्रेस्ट में काफी तेजी से बढ़ रहा है तो माताओं को बहनों को क्या करना चाहिए जिन्दगी में कभी ना आए आपके यह सबसे अच्छा प्रिवेंशन है कि जैसे ही आपको आपके शरीर के किसी हिस्से में अन्वांटिड ग्रोथ का पता चलेगा अन्वांटिड ग्रोथ मनें जो आप नहीं चाहते और वो हो गई रसौली हो गई गांट हो गई तो इमीडियेट आप कॉश्यस हो जाए हाला कि दूसरी बात यह भी जन्ताों को सबसे अच्छा तरीका है कहीं भी रसौली हो गई गांट हो गई इसको जलोग कड़्र similar को उसका इसकी सबसे अच्छी दवा है चूना, चूना वही जो पान में खाया जाता है, चूना वही जो पुताई में इस्तेमाल किया जाता है, पान वाले भी दुकान से चूना ले आईए, अभी तो पैटिक में मिलना शुरू हो गया है, उस चूने को कनक्य दाने के बराबर रोज ख सब्जी में डाले के सब्जी खा लीजे कहीं भी शरीर में गाट है तो सब्सक्राइब करने का बहुत सिंफुल तरीका है जो भी माता हूं के पेट में रचली हो जाएगी उनकी मेंसिस साइफिल पूरी तरह से बिगड़ जाएगी उससे बता चलेका खुन बहुत जादा आएगा और 28-30 दिन में मेंसिस आना चाहिए वो 15 दिन में या जाएगा दस दिन में आजाएगा, बारा दिन में आजाएगा, पराइज alláज दिन में आजाएगा, होसकता है कि वह एक हफ्ते चले, तस दिन चले, पंदरे दिन चले, बूर्दिं बहुत होगा ठकान बहुत आएगी शरीर में कमजोरी बहुत हो जाएगी तो उससे तुरंद भाव लीजिए कि रसओनी हो रही है या हो चुकी है बाद में कन्फर्म करना है तो सुनोग्रफी करा लीजिए तीन मैंने खाके थोड़े दिन छोड़ नहीं है नहीं छोड़ेगे तो क्या होगा वो लेकिन अभी बात चल रही है माताओं को बेहनों को कहीं भी काट हो जाए वो गर्बार्श में हो सकती है शरीव के बाहर कहीं बाहर करने का एक ही सगल उपाय है कि उनके मासिक की जो गडबड़ी है वो नोट करिए या तो बहुत खून जा रहा है या तो उनको हर दस पंत्रे दिन पे मैंसी शुरू हो रहा है और या कभी-कभी ऐसा भी हो जाता इसका उल्टा दो तीन महीने लगातर मासिकी नहीं आएगा बिश्कुल बंद हो जाएगा तो वो भी एक संभावना हो जाती है रस्वाली होने की गांट होने की और एक आखरी है कि अगर मां शादी-शुदा है उसके पती के साथ उसका संपर्क है तो संपर्क के समय बहुत ब्लीडिंग हो रहा है तो मान लीजए, कफर्म है कि वह गांट हो गई है, तो इन चार कंडिशन को पता करके आप बिलकुल कनफर्म कर सकते हैं, कि आपको चुना की जरूरत आ गई है, यह चुना सबसे अच्छी दवा है, सबसे सस्ती दवा है, side effect इसके बहुत कम है बिलकुल minimum है और दुनिया की सब दवाएं उसी चूने से बढ़ेरे जो रसौली को गलादे है होवियो पहदी में रसौली को गलादे की कई दवाएं उनके नाम है कलकेरिया फॉस है, कलकेरिया कार्म है कलकेरिया फ्लूर है तो वो सब बताओं उससे अच्छा मैंने आपको मां बता दी जिससे ये सब दभाएं बन दियों चूना ही है तो चूना आपको खाना है खिलाना है कितना खाना है एक बार में एक डोस कनक्य दाने के बराबर दही में गोल के पानी में गोल के लसी में गोल के डाल में गोल के सबजी में गोल के चावल में डाल के खिचड़ी में डाल के एक चीज छोड़कर किसी में भी गोलिये दूद दूद छोड़कर किसी में भी मिला के चूना खाले अब ये तो हुआ रसौली अब जिनको रसौली नहीं आपने का वो भी खा लें तो क्या क्या करता है यह चूना ध्यान दे दीजिए इससे बढ़िया दवा शायद भगवाद में नहीं बनाई कोई मैंने इसका बारे साथ बहुत अनुभव किया है इस चूने से ऐसे ऐसे बीमारी ठीक होते हैं कि आप मेरा दोटे नहीं दोस्तों सबसे पहले तो चैनल सबस्क्राइब करें फिल लाइब कमेंट और शेयर करें और हाँ हमारा एंडरोइड एप डाउनलोड करना ना भूलें